हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सीएमए के बच्चों के लिए। तो जैसा कि CMA Rakesh Singh सर ने एक लेटेस्ट ट्वीट किया आप बच्चों के लिए, और सबसे पहले ये ट्वीट मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, 10 मिनट हुआ अभी आया हुआ।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपसे हाथ जोड़ के हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर ले और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करें।
यहाँ पर देख सकते हैं Icmai CMA inter final exam to commerce from 8 December, get details here. यहाँ पर उन्होंने इसको ट्वीट करते हुए लिखा। अब हम लोग इसको जैसे ही क्लिक करते हैं तो इसके अंदर हम लोग जोश, जो एक न्यूज़ चैनल है, उन्होंने ये आर्टिकल छापा है। उन्होंने आर्टिकल क्या छापा है उसको पूरा पढ़ते हुए समझाते हुए चलेंगे। पहली बात बता दूं, यहाँ पर सर ने सिर्फ एक आर्टिकल शेयर किया है, जिस आर्टिकल में जोश ने बोला है कि एग्ज़ाम जो कि 8/12/2021 से शुरू होगा और ख़त्म जो डेट है उस पर होगा। ये सिर्फ आर्टिकल छापा और शेयर किसने किया, राकेश सिंह सर ने किया है। अभी इस वीडियो में आप कुछ बच्चे सोचिएगा मत कि सर क्या कंफर्म हो गया कि एग्जाम एज पर शेड्यूल होगा। बस मैं आपको बता दूं अभी कंफर्म नहीं हुआ है, इसमें सिर्फ एक आर्टिकल छापा है। जैसे कि मैं सुबह से आप लोग को आर्टिकल दिखाया ना कुछ कुछ कि न्यूज़ 18 ने भी आर्टिकल छापा है कि बच्चे एडमिट कार्ड के लिए वरीड है, क्या एग्जाम एज पर शेड्यूल होगा, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो कब तक आएगा, वो सबसे रिगार्डिंग CMA Rakesh Singh सर ने जोश जो एक आर्टिकल छापे हैं उसको शेयर किए हैं, बस। ठीक है, यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, थोड़ी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। यहाँ पर देखने के बाद Icmai CMA as per update, the Institute of Cost Accountant of India CMA will conduct inter final exam will be conducted from 8 December 21. The exam will be conducted in online center base across 96 Indian citizens cities and 3 overseas centers. Two cycle of CMA exam June 21, December 21 will be held together for syllabus 2016. जैसा कि हो सकता है ये पुराना सिलेबस है तो ये आगे चल के बाद में मानेंगे कि डिसकंटिन्यू नहीं हो सकता है, ठीक है। Although the authorised have not yet release the admit card, जैसा कि ये बोल रहे हैं कि ऑथराइज जो एडमिट कार्ड अभी तक रिलीज नहीं किए हैं, जबकि सीए का एडमिट कार्ड आ चुका है। The same is expected to release soon in online mode. जैसा कि ये बोल रहे हैं कि हम लोग ऐसा मान रहे हैं कि आपका एडमिट कार्ड है वो सून बहुत ही जल्दी रिलीज़ कर दिया जाएगा। फिर आप बच्चों के लिए भी बात किया गया, अब मत सोचिएगा कि सर हम लोग के लिए बात नहीं किया गया क्या, तो ये सोच करके मत डरिएगा। देखिए आप बच्चों के लिए भी बोला गया है। Icmai एडमिट कार्ड को लेकर के, meanwhile the Icmai decision to conduct exam in online mode has lead to discontent among some candidates. These candidates are demanding the exam to be held in offline mode. The exam conducted body will release the admit card and the other information regarding the exam on the official website Icmai soon. जैसा कि ये बोल रहे हैं कि Icmai के जो ऑफिशियल्स हैं वो एडमिट कार्ड को बहुत ही जल्दी आपके वेबसाइट पर निकाल देंगे। Some candidates are worried about admit card as this are saying that there is a possibility of being allotted a centre away from the city and delay in the admit card will difficult to the travel. Travel. जैसा कि ये, ये भी बोल रहे हैं कि जो बहुत सारे बच्चे हैं जो दूसरे सिटीज़ से बिलोंग करते हैं उनको ट्रैवल करने में प्रॉब्लम हो सकती है। हर टाइप की प्रॉब्लम्स के बारे में बात किया है इन्होंने। Earlier the Institute Cost Accountant of India Icmai Intermediate Final Institute session due Unavoidable circumstances, the intermediate and final were scheduled to be held 21st October. जो ये पुराना कहानी बता रहे हैं कि पुराना पहले पहले क्या हुआ था, फिर उसके बाद आपका सारा बातों को भी बताएंगे नीचे में कि कैसे कैसे आपके साथ प्रॉब्लम हुआ है और सारा चीज़ों को जो सुप्रीम कोर्ट में आपका बात गया उन सब चीज़ों को भी यहाँ पर रखा गया होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि कौन आपका एग्जाम ले रहा है इस बार, टी सी एन ऐसे ही करके कंपनी है कोई जो आपकी एग्जाम इस बार हेल्ड करवा रही है। अब देखिए क्या होता है अपडेट। फिलहाल तो एडमिट कार्ड नहीं आया। यहाँ पर जोश का न्यूज़ जो देखने के बाद पता हम लोग को मोटा मोटा चल रहा है कि हो सकता है आपका एग्जाम एज पर शेड्यूल होगा। बाकी हम लोग बहुत लोगों के ऊपर में डिपेंडेंट है, जैसे कि सीए नितिन राजपाल सर ने भी बोला है हम लोग को कि हम लोग अपने तरफ से पूरा फाइट कर रहे हैं एग्ज़ाम को पोस्टपोन कराने का। मैं आपको दिखा देता हूं उनका ट्वीट, अभी जस्ट उन्होंने ट्वीट किया था कि हमने जो सुप्रीम कोर्ट में केस किया है उसका देखो यहाँ, finally all defects are removed, hope for the best. जैसा कि सीए नितिन राजपाल सर बोल रहे हैं कि हम लोग का एग्ज़ाम एज पर शेड्यूल ना हो करके चेंज हो सकता है। बाकी जोश ने तो यहाँ पर लिख दिया है, जो न्यूज़ चैनल उन्होंने लिखा है कि एज पर शेड्यूल हो सकता है। बाकी हम देखिए किसके तरफ जाते हैं। जैसा कि मैंने बोला था मैं सारा अपडेट्स नोटिफिकेशन ला करके देता रहता हूँ और हम भी चाहते हैं कि आपका एग्जाम पोस्टपोन हो जाए। हम भी पोस्टपोन के लिए बच्चों के लिए सपोर्ट कर रहे हैं। बाकी आप देखिए ऑफिशियल ट्रेलर्स क्या होता है, बाकी तो भगवान ही जानता है कि क्या होने वाला है। बाकी हर कोई तो आपके लिए सपोर्ट कर ही रहा है बच्चों। तो मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल तक तो यहीं तक इंपॉर्टेंट अपडेट देखने को मिला था। और ये चीज़ को किसने शेयर किया, CMA Rakesh Singh सर ने। और आप बच्चों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अपनी पढ़ाई को जारी रखिएगा। पढ़ाई को मैं शुरू से बोल रहा हूँ कुत्ता के साथ भुक भुक के कि बच्चों थोड़ा बहुत ही थोड़ा बहुत ही कर करके पढ़िएगा। न्यूज़ देना मेरा काम है, इन्फॉर्मेशन अपडेट्स देना मेरा काम है, पढ़ाई करना आपका काम है। I hope आपको ये वीडियो जान करके अच्छी लगी। चैनल पर नहीं है तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले। Thank you everyone.